हेलो फ्रेंड, मैं doctor Mahendra Baghel M V S C vet आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप जो गाय देख रहे हैं वो ऐसा लग रहा है कि ये टिम्पेनी हो गए हैं, टिम्पेनी से ग्रसित हैं, लेकिन जब उसकी हिस्ट्री ली तो पाया गया कि ये ऑक्सलेट कंटेनिंग प्लांट्स जो है नागेलिस अर्बेंसिस उसको खिलाया और ये क्रोनिक किडनी डिसीज थी। ये जो देख रहे हैं ये केस है chronic oxalate poisoning है, क्योंकि इन्होंने पंद्रह दिन पहले खिलाया था और सिम्टम्स जो पंद्रह दिन बाद आए। अब उसमें टिम्पेनी हो गई, पूर्व में पैरावेट्स के द्वारा इलाज भी किया गया है, लेकिन उनको कोई समझ में नहीं आया कि क्या किया। जब मेरे द्वारा गया तो मैंने उनसे पूरी हिस्ट्री ली तो पाया कि पंद्रह दिन पहले इन्होंने जो एनागेलिस अर्बेंसिस का प्लांट होता है ऑक्सलेट कंटेनिंग वेट्स वो खिलाए थे और उसके कारण ये समस्या हो रही। जब मैंने उसको देखा उसके बाद उसको कैल्शियम दिया और एंटी इंफ्लामेटरी दिए और ट्राइबीवेट दिया, तो उसमें जो रेस्पॉन्स था वो थोड़ा सा आया है। जब हितग्राही द्वारा बताया गया कि ये प्रेग्नेंट है तो इसको ऐसे इंजेक्शन न लगाएं जो प्रेगनेंसी में दिक्कत करे, तो उस समय उन्होंने चेक जो प्रेगनेंसी डायग्नोसिस के लिए भी नहीं बताया। फिर ठीक है, उसके हिसाब से हमने फ्रूसामाइड वगैरह नहीं यूज करे और फिर दूसरे दिन थोड़ा रेस्पॉन्स आया। फिर मेरे द्वारा देखा गया कि यार ये तो है ना जल्दी सुधारना बहुत जरूरी है कि ऑफ फीड एनिमल है, तो मैंने पी डी करी तो प्रेगनेंसी डायग्नोसिस करने पे पाया कि वो नेगेटिव थी। तो उसके बाद हमने उसको रेडिमा इंजेक्शन दिया, आइसोप्रेडनोन दिया और एन एस करीब तीन लीटर लगाई और कैल्शियम के भी आई वी दिया है, सौ एम एल आई वी कर दिया। और उसके बाद जो देखा है तो बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट आया। अभी नॉर्मल खाना वगैरह सब चालू हो गया है। तो ये एक क्रोनिक था, लेकिन इसको क्रोनिक में बहुत ही धीरे धीरे आराम मिलता है। तो ये chronic oxalate poisoning के केस भी बहुत अच्छे से आप हैंडल कर सकते हैं। इसमें ध्यान ये रखना कि आपको fluid therapy कंटिन्यू करना है, तीन से पाँच दिन तक करें। और fluid therapy में कोई ज़्यादा विशेष नहीं है। आपका अगर नेगेटिव एनर्जी हो रही है, अगर आपका पशु लेट रहा है इस टाइप में हो, तो आप पच्चीस परसेंट डेक्सट्रोज की जो है एक लीटर लगभग यहाँ पाँच सौ एम एल चढ़ा सकते हैं। बाकी आपको एन एस और डी एन एस ही देना है, उसमें आपका पशु बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और उसमें ये भूलना नहीं है कि अगर किडनी से संबंधित प्रॉब्लम है तो आप फ्रूसेमाइड का इंजेक्शन जरूर लगवाएं। धन्यवाद।